हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे बहुत ही ट्रेंडिंग kurti का neck design. तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर अपने माप के हिसाब से मैंने kurti की cutting कर ली है। तो इसमें आपको फुल शोल्डर लेना है। यहाँ पर मैं सात इंच शोल्डर की चौड़ाई ली हूँ और यहाँ पे देखिए आर्म होल की लंबाई हम साढ़े छः इंच ली है। थोड़ा सा आपको शोल्डर डाउन करना है। और यहाँ पर देखिए आठ इंच सीने का चौथाई भाग और दो इंच मार्जिन के साथ दस इंच हो रहा है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, kurti के ऊपर गले को नहीं कट कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर हम पेस्टिंग पेपर लिए हैं और आपको पेस्टिंग पेपर के ऊपर ही गले को कट करना है। तो देखिए सात इंच इसकी चौड़ाई है और लंबाई साढ़े सात इंच लिए हैं। पेस्टिंग पेपर हमारा डबल है। तो सबसे पहले हम ऊपर वाले गले की मार्किंग करेंगे। तो उसके लिए देखिए तीन इंच दो पॉइंट गले की चौड़ाई ले लेंगे और साढ़े तीन इंच हम गले की लंबाई ले लेंगे। तो देखिए बंद भाग के तरफ से आपको मार्किंग करनी है। और देखिए टोटल गले की जो चौड़ाई है यहाँ पे साढ़े पाँच इंच पे एक मार्क कर लेंगे और नीचे लंबाई आपको छः इंच ले लेना है, यानी सबसे लास्ट वाली जो गला है उसकी लंबाई आपको साढ़े छः इंच लेना है। और इस तरह से देखिए आपको एक बार और मैं क्लियर कर रही हूँ, साढ़े पाँच और नीचे भी हम साढ़े पाँच इंच ही इसकी चौड़ाई ले लेंगे गले की। और इस तरह से देखिए सबसे पहले एक बॉक्स रेडी करेंगे, बाहर वाला बॉक्स पहले रेडी करेंगे ताकि गले में शेप देने में हमें आसानी हो। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स बॉक्स को रेडी कर लिए हैं और जो सबसे ऊपर वाला भाग है उसको देखिए फ्रेंड्स तीन इंच दो पॉइंट चौड़ाई पर एक मार्किंग करेंगे और यहाँ भी एक बॉक्स रेडी कर लेंगे। ऊपर के साइड भी हम तीन इंच दो पॉइंट लिए हैं। तो देखिए ऊपर वाला भी बॉक्स हमारा रेडी हो चुका है और इसमें हम देंगे बोट नेक का शेप। तो बोट नेक का शेप हम डेढ़ इंच दूरी पर देते हैं कॉर्नर से, तो आपको कॉर्नर से डेढ़ इंच पर एक मार्किंग कर लेनी है और उसी मार्किंग को टच करते हुए आपको बोट नेक का शेप देना है। तो देखिए इस तरह से आपको इस लाइन को डार्क करना है, हल्के हाथों से मार्किंग करें, जो क्लियर लगे उस पर डार्क कर लें। और अब देखिए फ्रेंड्स एक इंच दूरी पर एक और मार्किंग करेंगे। तो एक इंच दूरी पर एक और मार्किंग करके उस लाइन को भी देखिए यहाँ पर हम डार्क कर लिए हैं। और अब आपको डेढ़ इंच दूरी पर एक मार्किंग करनी है जिसके बीच में हमें डिज़ाइन ऐड करना है। तो डेढ़ इंच दूरी पर जो बाहर वाली मार्किंग है उसको भी हम कर लेंगे, देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए तीनों लाइन की मार्किंग कंप्लीट होती है और देखिए साढ़े पाँच इंच चौड़ाई और छः इंच गले की लंबाई हम लिए हैं। एक बार और हम आपको क्लियर कर दे रहे हैं। अब देखिए सबसे पहले ऊपर वाले गले को कट करेंगे और जिस तरह से हम मार्किंग किए हैं सेम उसी मार्किंग के ऊपर आपको गले को कट करना है।
और अब लास्ट जो मार्किंग है उसको कट कर लेंगे तो तीन लेयर साइड में कर लेंगे। देखिए इस तरह से कट करके आप देख सकते हैं। और अब जो देखिए सबसे नीचे वाला लेयर है उसको हम एक इंच दूरी पर कट कर लेंगे ताकि हम गला पट्टी हमें अलग से नहीं लेना पड़े, नीचे वाले साइड में इसको हम यूज कर लेंगे। तो देखिए तीन लेयर हमारा ऊपर के साइड आप देख सकते हैं। तो देखिए जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है उसको भी हमें कपड़े पर पेस्ट कर लेना है और बीच वाला पार्ट हमें पेपर के ऊपर इससे मार्किंग करके डिजाइन बनाना है, तो इसको हम कपड़े पे नहीं पेस्ट करेंगे और जो सबसे नीचे वाला लेयर है उसको हमें कपड़े पर पेस्ट करना है। तो दो लेयर को आपको कपड़े पर पेस्ट कर लेना है और एक लेयर आपको पेपर के ऊपर रख के मार्किंग कर लेनी है। तो देखिए तीनों लेयर का मैं आपको क्लियर कर दे रही हूँ साथ में ही, ताकि आप लोगों को कन्फ्यूजन ना हो। अब देखिए नीचे की साइड आधा इंच कपड़े को छोड़ते हुए हम कट कर लिए हैं और किनारे से इसे फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे, आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से देखिए पूरे किनारे को फोल्ड कर लिए हैं और अब हम इसे डबल में फोल्ड करेंगे। डबल में फोल्ड करते हुए सेंटर मार्किंग कर लेंगे। तो सेंटर मार्किंग करने के बाद अब हम कुर्ती को लेंगे और कुर्ती के सीधे साइड हम देखिए कुर्ती का भी आपको सेंटर मार्किंग एक बार कर लेना है अच्छे से और बिल्कुल बीचों बीच से मिलाते हुए हम गले पट्टी वाले पार्ट को रख लेंगे और किनारे से सिलाई लगाते हुए इसे स्टिच करेंगे। तो आप पिनअप कर लें एक बार, नहीं तो फिर आपका गला थोड़ा सा भी इधर उधर होगा तो तिरछा हो सकता है। तो देखिए लास्ट तक हम गले के ऊपर सिलाई लगा लिए हैं और आपको एक चाप कपड़ा मार्जिन में छोड़ते हुए बाकी कपड़े को कट कर लेना है और पूरे गले पर छोटा-छोटा कट लगाएंगे और गले को अंदर की साइड फोल्ड करके फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से बहुत ही इजीली हमारा गला पेस्टिंग से बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनता है। गले पे सिलाई लगाने के बाद से अब जो बीच का पार्ट निकला हुआ है देखिए डेढ़ इंच चौड़ाई पे जो मार्किंग किए थे उसको हमें पेपर के ऊपर रख करके मार्किंग करनी है। तो पेपर के ऊपर आपको इसे रख लेना है और ऊपर के साइड आधा इंच बढ़ा लेना है। देखिए आधा इंच से दो पॉइंट कम ही, यानी आपको एक चाप बढ़ा लेना है ऊपर के साइड। और देखिए साइड से आपको आधा इंच बढ़ाना है। आधा इंच हम इसलिए बढ़ा रहे हैं कि हमारा मार्जिन यूज होगा जब हम डिजाइन वाले पार्ट को नीचे वाले गले में यानी कुर्ती में अटैच करेंगे तो हमारा मार्जिन जाएगा। तो जितना आप मार्जिन यूज करते हैं उतना आपको बढ़ा लेना है। तो नीचे की साइड आपको आधा इंच बढ़ाना है और ऊपर की साइड गले में भी हमें एक चाप दूरी पर मार्किंग करनी है, बिल्कुल बराबर से नहीं करनी है। तो एक चाप यहाँ भी हम बढ़ाते हुए मार्किंग कर लिए हैं। देखिए आप देख सकते हैं कि मार्किंग यहाँ पर हमारी कंप्लीट होती है। और अब हम यहाँ पर डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी लेंगे और उस पट्टी को हम डबल फोल्ड करेंगे।
तो इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए उल्टे साइड से हम सिलाई लगाएँगे इसके ऊपर। और सिलाई लगाने के बाद से देखिए सुई धागे के मदद से बहुत ही ईजिली ये हमारा पलट जाता है। जैसे हम ब्लाउज का डोरी पलटते हैं उस तरह से हो जाता है। तो देखिए पट्टी को पलट लेंगे तो आपको तीन चार पट्टी सिल करके पलट लेना है और इसके ऊपर प्रेस लगा लेंगे। आप चाहें तो दूसरे साइड सिलाई भी लगा सकते हैं। और प्रेस लगाने के बाद से ढाई ढाई इंच लंबाई में हम इस पट्टी को कट करेंगे। तो देखिए पूरे पट्टी को हम कट कर लिए हैं। ढाई ढाई इंच के लंबाई में आपको कट करना है। और देखिए यहाँ पर जो गला वाला ऊपर वाला किनारा है पहले उसी साइड से इसे स्टिच करेंगे पेपर के ऊपर। तो आपको पूरे पट्टी को अच्छे से बराबर से मिलाते हुए पेपर के ऊपर स्टिच कर लेना है और बीच में आपको दो दो पॉइंट का गैपिंग भी देना है। जिस तरह से गले का शेप आया है उसी तरह से आपको हल्के हाथों से घुमाते जाना है पट्टी को और इस पर स्टिच करते जाना है। आप चाहें तो इसमें ज़्यादा भी गैपिंग दे सकते हैं, पर मेरी कस्टमर का डिमांड था कि बीच में ज़्यादा गैपिंग नहीं रहना चाहिए, इसके वजह से मैं ज़्यादा पास से पट्टी लगा रही हूँ। आप इसे थोड़ा सा दूर कर सकते हैं। अब देखिए दूसरे साइड हम इस तरह से स्टिच कर लेंगे बिल्कुल बराबर से मिलाते हुए। और सिलाई आपको जहाँ भी आप मार्किंग किए हैं आप देख सकते हैं मार्किंग बहुत ही ईजिली दिख रहा है, उसी के ऊपर आपको सिलाई लगानी है ताकि जो भी एक्स्ट्रा पार्ट हो आप उसे फिनिशिंग के साथ कट कर सकें। तो आप देख सकते हैं किस तरह से मैं पट्टी को अच्छे से फैलाते हुए दूसरे किनारे पर भी सिलाई लगा ली हूँ। और सिलाई लगाने के बाद से देखिए आपको क्या करना है, जो आप मार्किंग किए हो जहाँ भी सिलाई लगाए हो उसके बिल्कुल पास से आपको जो भी एक्स्ट्रा पार्ट दिख रहा है उसे कट कर लेना है, क्योंकि मार्जिन पहले ही हम आधा इंच ले लिए हैं इसमें। तो देखिए नीचे के साइड से इसे कट करके फिनिशिंग कर लिए हैं। और अब हम जो ऊपर वाला लेयर था जिसे हमें जिस हम जिसको हम कपड़े पर पेस्ट किए थे उसको ले लेना है। और देखिए इस तरह से आपको बढ़ाते हुए कट करना है कपड़े को ताकि आप आसानी से फोल्ड कर सकें। तो देखिए अब हम इसे फोल्ड करेंगे किस तरह से आप देख सकते हैं। अब सीधा साइड कर लेंगे और ऊपर वाला जो लेयर है उसमें आप टाइट बुकरम यूज करें ताकि इसमें फिनिशिंग आए। और इसी तरह से देखिए आपको हाथ से थोड़ा सा अंदर की साइड प्रेस करते हुए इसे फोल्डिंग की सिलाई लगानी है।
तो देखिए सिलाई लगाने के बाद से इसके बराबर एक और कपड़ा लेंगे और उसके ऊपर हम रखेंगे। दोनों का आपको सीधा साइड मिलाते हुए रखना है, इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। और बिल्कुल बुकरम के किनारे से आपको सिलाई लगानी है, बुकरम के ऊपर सिलाई नहीं चढ़नी चाहिए। ऊपर से देखिए कट करके बराबर कर लेंगे और अंदर के साइड भी सिलाई के बाद एक चाप कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े को कट कर लेंगे। पूरे गले पे देखिए छोटा-छोटा कट लगा देंगे और उसके बाद से इसे हम पलट लेंगे। तो देखिए इस तरह से पलट करके आप चाहें तो इसके ऊपर प्रेस भी लगा सकते हैं ताकि अच्छे से बैठ जाए। तो देखिए जो फोल्डेड साइड है आप देख सकते हैं इस तरह से हम अंदर की साइड फोल्ड कर लिए हैं। और अब देखिए ऊपर के साइड किनारे पर एक सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारा जो गला है अच्छे से फिक्स हो जाए। और सिलाई लगाने के बाद से अब इसे सीधा साइड करेंगे और बिल्कुल एक चाप से एक पॉइंट कपड़े को बढ़ाते हुए, यानी आपको आधा इंच कपड़ा एक्स्ट्रा करके कट करना है जो हमारा मार्जिन यूज होगा। आधा इंच कपड़े को हम दबाते हुए कुर्ती में अटैच करेंगे, इसके लिए हम इतना मार्जिन लेंगे। ऊपर वाला जो पट्टी है फिनिशिंग के साथ फोल्ड हो चुका है। तो देखिए अब हम इसका सेंटर मार्किंग करेंगे। तो बिल्कुल बीचों बीच में आपको एक मार्किंग कर लेनी है। और यहाँ पर देखिए कुर्ती को लेंगे और कुर्ती का जो इस तरह से बिल्कुल सेंटर में कुर्ती के ऊपर हम मार्किंग कर लेंगे, इस तरह से आप देख सकते हैं। और दोनों का सेंटर मिलाते हुए आपको एक दूसरे के ऊपर रख लेना है और सेंटर पॉइंट मिलाते हुए पिनअप कर लीजिए ताकि इधर उधर ना खिसके। और यहाँ देखिए आपको जो आधा इंच आप एक्स्ट्रा लिए थे मार्जिन के लिए, उतना ही आपको नीचे वाला जो कुर्ती वाला गला है उसको उसके ऊपर चढ़ा करके सिलना है। आप चेक करते रहिए कि कोई भी पार्ट आपका छोटा बड़ा तो नहीं हो रहा है। तो इस तरह से चेक करते हुए देखिए आप देख सकते हैं कि बहुत ही बराबर के साथ हमारा सेट हो गया गला। और अब हम ऊपर वाला जो पेपर है उसे कट करके निकाल लेंगे। और इसमें फ्रेंड्स आप ध्यान देना है कि जो आप मार्किंग किए हो गले का उसके बराबर से ही कट करना है ताकि गले में गोलाई आए। देखिए शोल्डर के साइड भी हम बराबर कर लेंगे कट करके इसे, आप देख सकते हैं। और बराबर करने के बाद से अब हम लेंगे ऊपर वाला जो लेयर हम सेट किए हैं उसको, और देखिए इसके भी बिल्कुल सेंटर पे मार्किंग कर लेंगे। इसमें सेंटर मार्किंग का आपको खास ध्यान देना, नहीं तो आपका जो गला है तिरछा हो सकता है। तो देखिए दोनों साइड हम सेंटर मार्किंग कर लिए हैं और कुर्ती के उल्टे साइड से इसे देखिए सेंटर से आप एक बार मिलाते हुए चेक कर लें ताकि ज्वाइंट करने के बाद से आपका गला इधर उधर न खिसके। तो देखिए बिल्कुल बराबर से मिलाते हुए जो आधा इंच हम मार्जिन लिए थे इसमें उतना ही पकड़ के आपको स्टिच करना है गले के ऊपर। किसी भी पार्ट को आपको ज़्यादा खींचना या फिर ज़्यादा लूजिंग नहीं देना है, बिल्कुल बराबर से आपको स्टिच करना है। और सेंटर पर आने के बाद से देखिए दोनों का सेंटर पॉइंट आपको एक बार ज़रूर चेक कर लेना है। तो देख सकते हैं कि ऊपर वाला जो लेयर है वो भी यहाँ पर हमारा अटैच हो चुका है। और अब हम कर लेंगे इसको सीधा, और सीधा करने के बाद से जो हमारा पैक वाला किनारा था जिसे हम पहले से ही पैक कर लिए थे वो लेयर हमारा ऊपर की साइड आ गया है। और बहुत ही फिनिशिंग के साथ उसके किनारे पर सिलाई लगा करके हम गले के साथ अटैच कर लिए हैं। तो अब हम इसे देखिए आप देख सकते हैं किस तरह से फिक्स हो गया है। पेपर को निकाल देंगे और पेपर को निकालने के बाद से फ्रेंड्स हमारा गला यहाँ पर रेडी हो चुका है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर।